नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस बिना किसी देरी के। तो आज का अपना पहला क्वेश्चन है, सुअर के वयस्क नर को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है बोर, बक, रेम या बुल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सुअर के वयस्क नर को बोर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पशु का दूध मधुमेह रोग के इलाज के लिए काम में लिया जाता है? ऑप्शन है भेड़, भैंस, ऊंट या गाय। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जो ऊँटनी का दूध है ना, उसका उपयोग मधुमेह रोग के इलाज के लिए काम में लिया जाता है। गाइस ऊँटनी के दूध में विटामिन सी पाया जाता है, जो कि यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट है उसने 2002 में ऊँटनी के दूध को पीने योग्य बताया है, क्योंकि इसमें विटामिन सी पाया जाता है, जो कि मधुमेह रोग के इलाज के लिए काम में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भैंस का आवाज निकालना क्या कहलाता है? ऑप्शन है बेलोविंग, ग्रूमिंग, रफेज या कास्टिंग। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भैंस का आवाज निकालना बेलोविंग कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सरस डेयरी कौन से जिले में स्थित है? ऑप्शन है बीकानेर, अजमेर, सीकर या जयपुर। तो इसका राइट आंसर होगा option number D, Saras dairy Jaipur जिले में स्थित है। जबकि दोस्तों उर्मुल डेयरी कौन सी? उर्मुल डेयरी बीकानेर जिले में स्थित है और वरमुल डेयरी जोधपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थारपारकर गाय के नर का भार लगभग कितने किलोग्राम तक होता है? ऑप्शन है पाँच, साढ़े पाँच सौ से छह सौ पचास किलोग्राम, साढ़े तीन सौ से चार सौ पचास किलोग्राम, दो सौ पचास से तीन सौ पचास किलोग्राम या सात सौ पचास से आठ सौ पचास किलोग्राम। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, थारपारकर गाय के नर का भार लगभग पाँच पाँच सौ पचास से छह सौ पचास किलोग्राम तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय भेड़ एवं ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है बस्सी, अविकानगर, जोहरी या झालावाड़। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, केंद्रीय भेड़ एवं ऊंट अनुसंधान केंद्र अविकानगर टोंक में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुगाली करने वाले पशुओं में विस्तृत उदर के कितने भाग होते हैं? ऑप्शन है चार, दो, तीन या पाँच। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जुगाली करने वाले पशुओं के पेट का जो कि यहाँ पर उदर दिया गया है ना, उदर को ही पेट बोलते हैं, उनके चार भाग होते हैं, जैसे रुमेन, एबोजम, रेटिकुलम और एक और बच गया ना, वो आपको कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ के मांस को किस नाम से जाना जाता है?
ऑप्शन है चिकन, will, pork या मटन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, भेड़ के मांस को मटन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी औषधि मृदुरेचक का काम करती है? ऑप्शन है अरंडी का तेल, अलसी का तेल, सोडियम सल्फेट या उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, यानी कि ये तीनों औषधियां ही मृदुरेचक का काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खीस में दूध की अपेक्षा कितने गुना अधिक प्रोटीन पाई जाती है? ऑप्शन है पाँच गुना, एक गुना, दो गुना या दस गुना। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, खीस में दूध की अपेक्षा पाँच गुना अधिक प्रोटीन पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुबेलिस बुबेलिस निम्न में से किस पशु का वैज्ञानिक नाम है? ऑप्शन है बकरी, भेड़, भैंस या ऊंट। तो इसका राइट आंसर होगा option number C, Bubalis bubalis भैंस का वैज्ञानिक नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक मुर्गी मांस उत्पादक वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है महाराष्ट्र, पंजाब, पश्चिम बंगाल या केरल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भारत में सर्वाधिक मुर्गी मांस उत्पादक वाला राज्य महाराष्ट्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दूध में किस तत्व की कमी पाई जाती है? ऑप्शन है आयरन, कैल्शियम, फास्फोरस या मैग्नीशियम। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, दूध में आयरन की कमी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पशु रेगिस्तान में आसानी से चल सकता है? ऑप्शन है बकरी, गाय, भेड़ या ऊंट। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ऊंट और रेगिस्तान में आसानी से चल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतापधन निम्नलिखित में से किस पशु की एक नस्ल है? ऑप्शन है मुर्गी, बकरी, सुअर या भेड़। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रतापधन वो मुर्गी की नस्ल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट की वह नस्ल जिसके माथे पर स्टॉप नामक गड्ढा होता है। ऑप्शन है बीकानेरी, मेवाती, मेवाड़ी या जैसलमेरी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बीकानेरी ऊंट के माथे पर स्टॉप नामक एक गड्ढा पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरसीम की दो कटाइयों में अंतराल रख, रख, रखते हैं। ऑप्शन है पच्चीस से तीस दिन।
दस से पंद्रह दिन, अठारह से बाईस दिन या अड़तीस से चालीस दिन। ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बरसीम की दो कटाइयों के बीच अंतराल पच्चीस से तीस दिन का रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय की कांकरेज नस्ल कौन से जिलों में पाई जाती है? ऑप्शन है जयपुर दौसा, अजमेर भीलवाड़ा, सांचौर जालोर या अलवर भरतपुर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, गाय की नस्ल कांकरेज है वो सांचौर और जालोर जिलों में पाई जाती है। जो गुजरात से लगे हुए क्षेत्र है ना, उनमें कांकरेज नस्ल पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रट या मस्त अवस्था किस पशु में देखने को मिलती है? ऑप्शन है ऊंट, बकरी, गाय या भेड़। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, रट या मस्त अवस्था ऊंट में देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय भैंस में फिनोविस की कितनी मात्रा प्रयोग की जाती है? ऑप्शन है तीस से पैंतालीस ग्राम, पंद्रह से बीस ग्राम, साठ से सत्तर ग्राम या अस्सी से सौ ग्राम। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गाय व भैंस में फिनोविस की तीस से पैंतालीस ग्राम उपयोग में ली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पशुओं के घाव धोए जाते हैं। ऑप्शन है लाल दवा, फिनोविक्स, फिटकरी या लाइजोल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पशुओं के घाव लाल दवा यानी कि K M K M K M N O four, इसे पोटेशियम परमैंगनेट भी बोलते हैं ना। तो पशुओं के घाव लाल दवा के द्वारा धोए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से भेड़ की कौन सी नस्ल दक्षिणी पठारी है? ऑप्शन है मंड्या, नीलगिरी, नेल्लोर या उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों नस्लें ही भेड़ की दक्षिणी नस्ल पठारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ के दूध से तैयार छेना में कितने प्रतिशत पानी होता है? ऑप्शन है पैंतालीस प्रतिशत, पचपन प्रतिशत, अठहत्तर प्रतिशत या छियासी प्रतिशत। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। सॉरी, मैंने यहाँ पर ना भेड़ बोल, भेड़ बोला होगा, लेकिन भैंस है ना। तो भैंस के दूध में जो छेना तैयार किया जाता है ना भैंस के दूध से, उसमें पानी की मात्रा पैंतालीस प्रतिशत तक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपोस्ट बनाने की एडोक विधि का उद्गम स्थान कहाँ पर है? ऑप्शन है इंग्लैंड, ब्रिटेन, स्पेन या भारत। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कंपोस्ट बनाने की एडोक विधि का उद्गम स्थल इंग्लैंड है।
बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बाकी दोस्तों आप सभी टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर पशु परिचर भर्ती संबंधित जो भी स्टडी मटेरियल आपको अवेलेबल करवाया जा रहा है तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके उसका अध्ययन भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।